आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपका Phone Automatic Silent Ho Raha Hai या फिर आपका Phone Apne Aap Silent Ho Raha Hai तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो यहाँ पे इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आइए और नीचे आकर यहाँ पे आएगा गूगल, तो यहाँ पे गूगल पे क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ पे नीचे आकर आएगा पर्सनल सेफ्टी, तो फिर इस पे क्लिक करिए। पर्सनल सेफ्टी पे क्लिक करने के बाद आएगा साइलेंस नोटिफिकेशंस वाइल ड्राइविंग, तो इस पे क्लिक करिए। यहाँ पे अगर आपका ये ऑन है यहाँ से, तो फिर इस पे क्लिक करिए और इसे बंद करिए। साइलेंस नोटिफिकेशंस वाइल ड्राइविंग बंद करने के बाद बैक आइए। बैक आने के बाद ऊपर आएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, तो यहाँ पे इस पे क्लिक करिए। उसके बाद ऊपर रिंगटोन आएगा। अब यहाँ पे अगर आपके फ़ोन में कोई रिंगटोन सेट नहीं है या फिर अगर पहले से सेट है तो इस पे क्लिक करिए। अब क्लिक करने के बाद फिर से यहाँ पे एक रिंगटोन सेलेक्ट करिए। तो जो अगर आपके फ़ोन में सेट है आप उसे फिर से लगा सकते हैं, बस आपको एक बार फिर से सेट करनी है। तो जैसे कि हम इसे अप्लाई कर रहे हैं, फिर से अप्लाई करके ओके किया और अब रिंगटोन सेट हो चुकी है। तो अगर आपके फ़ोन में सेट नहीं है तो सेट करिए, अगर सेट है तो फिर से रिंगटोन लगाने के बाद बैक आइए। अब उसके बाद अगर आपका रिंगटोन वॉल्यूम यहाँ से कम है तो फिर इसे फुल करिए। यहाँ पे नीचे आइए और नीचे आकर आएगा डीएनडी। अगर आपका डीएनडी मोड ऑन है तो इसे बंद करिए और यहाँ पे आएगा शेड्यूल टर्न ऑन टाइम। अगर आपका डीएनडी में ये शेड्यूल चालू है तो इसे बंद करिए और उसके बाद अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू करिए। अब आपके फ़ोन में Automatic Silent Mode ऑन नहीं होगा। तो इस तरीके से अपनी प्रॉब्लम ठीक करें। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।